दोस्तों, रिलायंस पावर की बात कर, स्टॉक के अंदर फिर से अपर सर्किट का दौर शुरू हुआ है। स्टॉक अपनी 52 वीक के हाई के आसपास पहुंच चुका है। अब आप देख सकते हो कि ये तेजी के पीछे वजह है सरकार की तरफ से बजट में ग्रीन एनर्जी सेक्टर के लिए जो बड़े ऐलान किए गए उसका फ़ायदा रिलायंस पावर को मिल सकता है। इसके अलावा रिलायंस पावर का जो सबसे बड़ा अचीवमेंट है, कंपनी पूरी तरह से डेट फ्री हो चुकी है। अनिल अंबानी और उनके दोनों बेटे बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं रिलायंस पावर और रिलायंस इंफ्रा को फिर से टॉप की कंपनी बनाने के लिए। ये सेक्टर बहुत अच्छा है। ऐसे में रिलायंस पावर का शेयर जो आईपीओ ही ऑलरेडी 500 के आसपास आया था, वो आईपीओ प्राइस वाला शेयर बत्तीस रुपये के आसपास मिल रहा है। क्या इस समय खरीदारी करनी चाहिए? बड़े फंड हाउस का रुझान क्या स्टॉक को लेकर समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पे सबसे पहले रिलायंस पावर के कारोबार की बात करें, स्टॉक की शुरुआत पॉजिटिव हुई 31.59 पर, क्लोजिंग कल की 31.28 के आसपास थी। अब यहाँ पे देख लो कि इंट्राडे में 31.36 का लो भी बना, यानी निचले लेवल तक स्टॉक गया, लेकिन ज़बरदस्त खरीदारी के दम पे 32.84 पर 5% का अपर सर्किट लग गया। काफ़ी बेहतर प्रदर्शन करता हुआ स्टॉक दिखाई देगा। अब इंट्राडे का लो 31.36 का भले हो, लेकिन हाई 32.84 का है। 52 वीक का लो इसका 15 रुपीज़ का, हाई 34.45 का। अब देख लो कि स्टॉक फिर से 33 के आसपास पहुंच चुका है, यानी एक नया 52 वीक का हाई बन सकता है। ऑल टाइम लो रेंज इसकी वन रुपीज़ है जो कोविड काल में आई थी, और 500 इसका आईपीओ प्राइस है, तो उस हिसाब से स्टॉक बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यू है। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो स्टॉक लगातार दौड़ रहा है, आप ये देख ही सकते हो क्लियरली। काफ़ी समय तक स्टॉक 27, 28 के आसपास स्ट्रगल किया, लेकिन वहाँ से अब दौड़ना शुरू किया है। आप ये क्लियरली देख सकते हो कि 23 जुलाई को स्टॉक 26.94 के आसपास था, यानी सत्ताईस रुपये के आसपास था। वो 24 जुलाई से लगातार दौड़ते हुए 28 से दौड़ते हुए 33 तक पहुंच चुका है, यानी काफ़ी बेहतर प्रदर्शन किया है। पिछले छः ट्रेडिंग सेशन में लगातार इसमें पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिल रही है। एक तरह से देखें तो ये ऑपरेटर का गेम भी है इन स्टॉक के अंदर। ऑपरेटर लगातार खरीदारी करते स्टॉक ऊपर जाता है, फिर प्रॉफिट बुक कर लेते। ये होता है रिलायंस पावर हो या जेपी पावर, उसके साथ बाहर हमने कई बार देखा है कि बड़ी तेज़ी के बाद फिर स्टॉक ठहराव से आ जाता है, नीचे आ जाता है। वॉल्यूम ज़बरदस्त बढ़ा है, जो इशारा करा है कि बड़े फंड हाउस यहाँ पे एक्टिव हो चुके हैं। पिछले एक महीने पहले इसका थ्री करोड़ का वॉल्यूम था, टू करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले सेवन करोड़ का वॉल्यूम होता, सामने फोर करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और देख सकते हो कि कल टेन करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम था, सिक्स करोड़ का डिलीवरी बेस काम हुआ और आज भी टेन करोड़ का वॉल्यूम हुआ। तो अपर सर्किट के बावजूद भी ये जो ज़बरदस्त वॉल्यूम बढ़ा, ये इशारा कर रहा है कि रिलायंस पावर में ज़बरदस्त खरीदारी हो रही है।
अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो पिछले पाँच सालों में 959% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। जिसने भी पाँच साल पहले निवेश किया होगा वो तो ऑलरेडी इसमें मल्टीबैग रिटर्न देने का, पाने का हकदार हो चुका है। पिछले दो साल की बात करें 164% का शानदार अच्छा रिटर्न दिया है और पिछले एक साल में जिसने भी निवेश किया है उसका रिटर्न भी डबल हो चुका है, क्योंकि 104% की तेज़ी बनी है। लेकिन पिछले छः महीनों में कोई खास यहाँ पे रिटर्न नहीं दिया, सिर्फ 9.6% की ही तेज़ी बनी है। लेकिन पिछले एक महीने में 13% स्टॉक दौड़ा है। सबसे शानदार रिटर्न है पिछले एक सप्ताह का 21.90, यानी लगभग 22% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया पिछले एक सप्ताह में, लगातार दौड़ते हुए काफ़ी बेहतर प्रदर्शन किया है। अब यहाँ पे कंपनी ने जो ऑलरेडी एक्सचेंज को जानकारी दे दी है कि उन्होंने अपने सारे कर्ज को चुकाया है और देख सकते हो कि इसके लिए उन्होंने अपने कुछ एसेट बेचे हैं, कुछ अपने प्रोजेक्ट बेचे हैं। अब आने वाले समय कंपनी के पास बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं जो कंप्लीट होंगे। कंपनी के कोल फायर्ड प्रोजेक्ट भी है जो कंपनी आने वाले समय कंप्लीट करते हुए दिखाई देगी। तो ये देख सकते हो कि कंपनी के पास हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट भी है। ऐसे में कंपनी का जो पोर्टफोलियो काफ़ी मजबूत है। इसके अलावा कंपनी के पास ग्रीन एनर्जी के प्रोजेक्ट भी है। और अब आप समझ ही सकते हो कि कंपनी तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ाने के लिए कमर कस चुकी है। ऐसे में आने वाले समय इसकी प्राइस डेफिनेटली बढ़ सकती है। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है इसकी स्ट्रेंथ, जो ट्वेल्व आपको पॉजिटिव पॉइंट दिखाई देंगे, जो ये साबित कर रही है कि रिलायंस पावर वाकई मजबूत है। वीकनेस यहाँ पे मात्र चार है। तो पहला स्ट्रेंथ अगर देखें तो म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज किया पास्ट मंथ में। इसके अलावा देखें तो शॉर्ट, मीडियम और लॉन्ग टर्म के लिए जो इसकी प्राइस है उसमें अच्छी खासी वृद्धि हुई है। तीसरा देखें तो निफ्टी 500 के मुकाबले पिछले पाँच सालों में इसका जो प्रदर्शन है वो काफ़ी अच्छा रहा है। इसके अलावा देखिए शेयर प्राइस की ग्रोथ काफ़ी अच्छी रही है। इसके अलावा देखें तो net profit quarter on quarter basis पे काफ़ी अच्छी मार्जिन में वृद्धि हुई है, यानी कंपनी का प्रॉफिट वृद्धि दिख रहा है। इसके अलावा company able to generate net cash, improving net cash flow from last for last two year, यानी पिछले दो साल से company net cash flow generate कर पा रही है अपने बिजनेस से, यानी कंपनी का बिजनेस बिल्कुल पटरी पे। सबसे जो बड़ी बात है company with zero promoter pledge, यानी कंपनी के अंदर देखें तो प्रमोटर का कोई भी गिरवी शेयर रखा हुआ नहीं है। 52 वीक के हाई के आसपास है, जो भी इसके लिए एक बड़ा प्लस पॉइंट है। म्यूचुअल फंड की होल्डिंग इंक्रीज हुई है लास्ट क्वार्टर में, और देख सकते हो कि पास्ट टू मंथ से देखें तो म्यूचुअल फंड यहाँ पे अच्छी खासी खरीदारी करे और ये सबसे बड़ा एक प्लस पॉइंट है। इसके अलावा देखें तो यहाँ पे जो इंडस्ट्रीज़ का जो प्रदर्शन है उसके मुकाबले देखें तो इसका प्रदर्शन स्टॉक का काफ़ी बेहतर है, यानी पेयर कंपनियों की तुलना में इसका प्रदर्शन काफ़ी अच्छा रहा है। तो ये सब इसके लिए पॉजिटिव पॉइंट है। चार वीकनेस है जिसमें अब यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं तो यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग आपको कुछ डिक्लाइन होती हुई दिखाई देगी मार्च में। दिसंबर में 24.50% होल्डिंग थी जो मार्च में 23.24% हुई, फिलहाल जून में अनचेंज है।
यहाँ पे एफआई की बात करें तो दिसंबर में मात्र उनकी 8.37 परसेंट की होल्डिंग थी, जिसको मार्च में बढ़ा के उन्होंने 13.01 परसेंट किया, ज़बरदस्त वृद्धि हुई थी। इस बार एफआई ने कुछ प्रॉफिट बुकिंग कर लिया, 12.71 परसेंट की होल्डिंग एफआई की है। बात डीआई की करें तो उनकी होल्डिंग 5.19 परसेंट के आसपास थी दिसंबर में, मार्च में घट के वो 4.94 परसेंट हुई, फिलहाल जून में 3.06 परसेंट की होल्डिंग है। तो इंडिया के जो बड़े फंड हाउस है उन्होंने यहाँ पे अपना स्टेक बेचा है कुछ। जनरल पब्लिक की बात करें उनकी 61.95 परसेंट की होल्डिंग थी दिसंबर में, जो मार्च में घट के 58.81 परसेंट के आसपास आ गई, फिलहाल फिर से बढ़ के 60.99 परसेंट के आसपास आ गई है। कुल मिला के शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छा है। यहाँ पे एफ I D I का भी अच्छा खासा निवेश है, इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ, उनका क्या इशारा है। तो यहाँ पे अपर सर्किट लगने के पीछे वजह कुछ बड़े फंड हाउस ने जम के खरीदारी किया। तो सुबह साढ़े ग्यारह बजे 32.29 की प्राइस से ten lakh twenty nine thousand share की एक बिकवाली हुई। तो फिर बारह बजकर पंद्रह मिनट पर thirty two point four one की प्राइस से यहाँ पे nine lakh sixty nine thousand share की एक खरीदारी हुई और उसके बाद बारह बजकर अठारह मिनट पर thirty two point four seven की प्राइस से sixteen lakh forty thousand share की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। फिर बारह बजकर बाईस मिनट पर thirty two point seven zero की प्राइस से nine lakh ninety four thousand share की एक खरीदारी और हुई। फिर दो बजकर पाँच मिनट पर thirty two point seven seven की प्राइस से fourteen lakh forty one thousand share की एक शानदार खरीदारी और हुई। तो फिर दो बजकर उनचालीस मिनट पर thirty two point eight six की प्राइस से twenty eight lakh seventy one thousand share की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। और उसके बाद दो बजकर उनचालीस मिनट पर thirty two point eight four की प्राइस से यहाँ पे sixty four lakh seventy two thousand share की बम पर खरीदारी हुई। किसी ने ज़बरदस्त खरीदारी की। ये जो डील दोनों साथ में है, जिसमें सिक्सटी फोर लाख की और ट्वेंटी एट थाउजेंड यानी करीब वन करोड़ के आसपास शेयर किसी ने खरीद लिए। और ये जो भारी भरकम खरीदारी हुई इसने अपर सर्किट लगा दिया। तो क्लियरली देख सकते हो कि काफ़ी ज़बरदस्त तेज़ी का वातावरण बनाओ और काफ़ी अच्छी खरीदारी हो रही है, जिससे यहाँ पे अपर सर्किट लगानी बड़े फंड हाउस इस लेवल पे खरीदारी करें। स्टॉक अभी भी यहाँ से इस लेवल से अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। वैसे भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए यह स्टॉक अच्छा है, निवेश आपको करना चाहिए। आने वाले इसमें रिलायंस पावर आपको माला माल कर सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर वाले ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.